दोस्तों, आज हम कच्चे आलू और चावल के आटे का बहुत ही टेस्टी और एकदम आसान से नाश्ते की रेसिपी शेयर कर रहे हैं, जिसे आप कभी भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। बच्चों को, बड़ों को, सभी को बहुत पसंद आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक कच्चे आलू को छीलकर ले ली है। इसे हम कद्दूकस कर लेंगे। तो इसके लिए छोटे छेद वाले जाली का इस्तेमाल कीजिएगा, क्योंकि आलू के लच्छे बारीक रहेंगे तो जल्दी पक जाएंगे, मोटे लच्छों को पकने में टाइम लगेगा। आलू को मैंने कस ली है। अब इसमें हम डालेंगे एक कप चावल का आटा। चावल के आटे की जगह गेहूं का आटा भी ले सकते हैं, पर चावल के आटे से नाश्ता ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। इसमें एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, आधा चम्मच नमक और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। और मिलाने के बाद हम इसमें गर्म पानी डालेंगे। ध्यान रखिएगा, जिस कप से हमें चावल का आटा लेना है उसी कप से नापकर एक कप से थोड़ा सा कम पानी लेना है, यानी एक तिहाई कप गर्म पानी डालना है। पानी को अच्छे से बॉईल करके डालिएगा। गर्म पानी डालते ही चावल का आटा इसे एब्जॉर्ब कर लेगा और ये फूल जाएगा। तो स्पून से हमें इसे इस तरह से अच्छे से मिलाना है। और देखिए बढ़िया से हमने इनको मिक्स कर लिया है, आटा अलग-अलग नहीं दिख रहा है। तो अब हम इनको 10 मिनट रेस्ट के लिए रख देंगे। 10 मिनट बाद आटा पूरी तरह से ठंडा हो गया है। तो अब हमने दो चीज़ क्यूब्स ली है, इसे आटे में ग्रेट कर लेंगे। और दोस्तों, इस नाश्ते को बिना चीज़ से भी बना सकते हैं। बस एक आलू की जगह दो आलू ले लीजिएगा। चीज़ बच्चों को बहुत पसंद आता है और इससे नाश्ता और भी ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी बनता है। यहाँ पर आप एक चीज़ क्यूब्स भी ले सकते हैं, पर प्रोसेस चीज़ का इस्तेमाल करिएगा। पिज्ज़ा वाले यानी मोज़रेला चीज़ का इस्तेमाल नहीं करना है। एक चम्मच हमने पिज्ज़ा हर्ब्स ली है। ये ना हो तो आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल दीजिएगा, पर टेस्ट में थोड़ा फ़र्क आएगा। थोड़ा सा इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इन सभी चीज़ों को आटे में अच्छे से मिला लेंगे और इनका एक मुलायम डो बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर गीला हो रहा हो तो थोड़ा सा चावल का आटा और डाल सकते हैं और आटा ज़्यादा ड्राई हो रहा हो तो थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। और देखिए इसे मैंने अच्छे से गूँथ लिया है और ये काफ़ी सॉफ्ट है। तो अब हम इसे शेप देंगे। तो पहले हाथों पर थोड़ा सा ऑयल लगाकर चिकना कर लेंगे, फिर थोड़ा सा डो हाथ में लेकर इसके बॉल्स बना लेंगे। नींबू से थोड़े बड़े साइज की मैंने बॉल बनाई है। अब इसे हथेली पर रखकर इस तरह से चपटा कर लेंगे।
ध्यान रखिएगा, इसे बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, इस तरह से पतला रखना है। हाथों पर डो चिपकना नहीं चाहिए। ये काफ़ी सॉफ्ट होते हैं, तो आप चाहें तो इसे पार्चमेंट पेपर पे या प्लास्टिक सीट के बीच में रखकर भी बना सकते हैं। इस तरह से मैंने कुछ टिक्कियाँ बनाकर तैयार कर ली और इनको फ्राई करने के लिए कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। इनको फ्राई करने के लिए हो सके तो चौड़े बर्तन का इस्तेमाल कीजिएगा ताकि इनका शेप ख़राब ना हो। तेल को हमें मीडियम गरम रखना है और जितना कढ़ाई में आ जाए उतना हमें एक एक करके इसमें डाल देना है और थोड़ी देर हमें इनको फ्राई होने देना है। उसके बाद हमें इनको पलटना है। एक तरफ से इन पर बढ़िया सा कलर आ गया है। अब दूसरे तरफ से भी हमें इनके ऊपर बढ़िया सा कलर आने तक फ्राई कर लेना है। और देखिए ये अच्छे से क्रिस्पी हो गए हैं। चीज़ डालने से इन पर अच्छा सा कलर आ जाता है और ये एकदम क्रिस्पी बनते हैं। तो चलिए अब हम इनको निकाल लेते हैं। बचे हुए स्नैक्स को भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। बस ध्यान रखना है इनको मीडियम आंच पर फ्राई करना है। हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे और लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाएंगे। तो इनको हमें मीडियम आंच पर बढ़िया से क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। इसमें हमने बहुत कम मसालों का इस्तेमाल किया है। जितना ये सिंपल है खाने में ये उतने ही टेस्टी हैं। बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए इनको भी हमने फ्राई कर ली है, सर्व कर लेते हैं। तो आप इनको गर्मा-गर्म अपनी पसंद की चटनी के साथ खा सकते हैं। शेजवान पिज्ज़ा पास्ता सॉस के साथ ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। इस तरीके से ये हमारा आलू और चावल के आटे का चीज़ी नाश्ता बनकर तैयार है। ये खाने में बहुत ही क्रिस्पी लगते हैं। तो एक बार आप इसे ज़रूर से बनाइए, सबको खिलाइए, सभी को ये नाश्ता बहुत पसंद आएगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।